साथियों, आपने एक कहावत सुनी होगी, नीम हकीम खतराए जान। आपने देख लिया Vastu के बारे में, बहुत सुन लिया, पढ़ लिया, वीडियो देख ली, बुक्स पढ़ ली, और हर जगह पर आपने ये पाया कि दक्षिण में और पश्चिम में हमारे बेडरूम होने चाहिए, साउथ वेस्ट में मास्टर बेडरूम होना चाहिए। लेकिन साथ साथ एक लाइन और पढ़ ली आपने कि toilet यानी जो हमारा वॉशरूम होता है, हमारा जो बाथरूम होता है, उसको ईस्ट में और north में, पूरब और उत्तर में नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर आकर आप फंस गए, तो बहुत अच्छा इंतजाम कर लिया आपने अपने आप को फंसाने का। और जो कमी रही और जो Vastu वाले आपको बताते रहते हैं यहाँ ना हो वहाँ ना हो, तो वो वहाँ पे कमी पूरी हो जाती है और आप फंस जाते हैं बुरी तरह से, समझ नहीं पाते। उम्मीद करते हैं फिर किससे? Dr Anand Bhardwaj जी से कि सर बताइए, हमें निकालिए इस मुसीबत से बाहर, हम तो इस चक्रव्यूह में फंस गए कि हम समझ नहीं पा रहे हैं कि वॉशरूम बनाएं तो बनाएं कहाँ, क्या बेडरूम के साथ में वॉशरूम नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। आज इसी पर चर्चा करेंगे और आपके मन में जो चीज़ चली गई है बुरी तरह से उसको बाहर निकालूंगा, क्योंकि आपका जीवन आसान करना है, उलझाना नहीं है।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया Dr. Anand Bhardwaj.
बहुत बहुत स्वागत आप सबका मेरे इस खास Vastu के चैनल पर, जिसमें मैं आपसे बातें करता हूं इस विषय में कि जहां जहां पर आपके मन में कोई ऐसी बात आ जाती है जहां पर जाकर आप फंस जाते हैं, उसमें से बाहर निकलना, सुलझना और उसकी सच्चाई जानना, सीक्रेट्स को जान लेना ज़रूरी है, क्योंकि धीरे-धीरे आप Vastu के उस पड़ाव की तरफ बढ़ रहे हैं जहां पर जाकर के आपके मन में कोई भी ना तो मैल रहेगी और ना ही कोई क्वेश्चन रहेगा। आज का वीडियो इसी के लिए समर्पित है कि कैसे बनाएं वॉशरूम पूरब में और उत्तर में मास्टर बेडरूम के। आइए देख रहे हैं, सबसे पहले आप कोई भी बेडरूम होता है हमारा, बेडरूम के साथ में अटैच toilet, साथ में जो है बाथरूम जरूर बना होता है। ये नेसेसिटी है, आज की रिक्वायरमेंट है, इसके बिना रह नहीं पाएंगे, होना तो नहीं चाहिए। toilet को, शौचालय को घर से चौथाई कोस दूर होना चाहिए, पर यह प्रैक्टिकली संभव नहीं है। आइए चलते हैं एक बेडरूम में। आप देखें सराहना इस बेडरूम के अंदर बेड का जो सराहना है वो हमारा पूर्व दिशा में ईस्ट में है। जब ये सराहना ईस्ट में हो गया तो आप देख रहे हैं कि इनका जो वॉशरूम है, ये जो वॉशरूम है इनका, ये जो toilet है इनका, ये जो toilet है इनका, ये आ गया यहाँ पर north में, यानी ये जो दिशा आ गई ये दिशा बन जाती है इनकी उत्तर की दिशा।
अब देखिए, आपको मैं बता रहा था कि ना तो उत्तर में होना चाहिए ना पूर्व में होना चाहिए। ये जो उत्तर और पूर्व का फंडा है, ये ध्यान से सुन लेना और समझ लेना, ताकि फिर से आपको कभी कंफ्यूजन ना हो, कभी वहम ना हो। जब भी हम बात करते हैं उत्तर और पूर्व की, तो पूरे के पूरे जो हमारा प्लॉट होता है या हमारा जो बिल्डिंग स्ट्रक्चर होता है, जो हमारा बना हुआ जो मकान होता है, हम उसके एंटायर, उसके पूरे के पूरे पूरब और उत्तर की बात करते हैं। हम मकान के अंदर के उत्तर और पूरब की बात कभी नहीं करते। पिछले तीन महीने में कम से कम बीस पच्चीस लोगों ने मुझसे यही बात पूछी कि सर ये पढ़ तो लिया, बहुत लोगों की वीडियो देख ली, उन्होंने कहा ना तो उत्तर में हो ना पूरब में, बिल्कुल ठीक कहा, लेकिन ये जो उत्तर और पूरब में नहीं होना चाहिए, ये पूरे के पूरे आपके भूखंड के उत्तर और पूरब के अंदर टॉयलेट, वॉशरूम या शौचालय नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। इसी तरह से जो आपका बिल्टअप एरिया होता है, जहाँ पे बिल्डिंग बनाई, उसके भी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल क्लियर हो जाना, माइंड में आपके कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। आप आजकल Vastu को जो जानने की कोशिश कर रहे हैं वो DR. Anand Bhardwaj जी से सीख रहे हैं, और यहाँ कंफ्यूजन अगर रहेगा तो मज़ा कहाँ आएगा साथियों। अब देखिए, इसके बाद एक और केस देखते हैं। यहाँ पर भी एक देखिए, ए, एक बेड पड़ा हुआ है, इसका भी सराहना ईस्ट में, पूरब दिशा में सराहना इस बेड का। इसके बाद इसका जो टॉयलेट है, जो वॉशरूम का दरवाज़ा आप देख रहे हैं, ये भी उत्तर दिशा में आ गया। ये देखिए उत्तर दिशा हो गई। अब बेडरूम कहाँ लोकेट कर रहा है? बेडरूम साउथ वेस्ट में, दक्षिण पश्चिम में है। दक्षिण पश्चिम वाले बेडरूम के उत्तर और पूरब के अंदर बेडरूम हैं। आप देख रहे हैं कोई समस्या इसके अंदर नहीं है। आगे चलते हैं, इसमें जो है जो सरहाना देख रहे हैं आप वेस्ट में है, पश्चिम दिशा में है। ये, ये दिशा जो है ये पश्चिम दिशा है, पश्चिम, ये पश्चिम दिशा आ गई। तो इधर जो है ये जो देख रहे हैं आप, ये कॉर्नर आ गया। यहाँ से कॉर्नर के बाद में देखिए इधर हमारा जो है ये उत्तर दिशा आ जाती है, north आ जाता है। अब ये जो वॉशरूम बना हुआ है आप देख रहे हैं ये उत्तर दिशा में बना हुआ है। ये जितने मैं आपको दिखा रहा हूँ, जितनी स्लाइड आपने देखी है, इसमें कोई भी वॉशरूम, कोई भी बेडरूम, कोई भी बेड का सराहना गलत नहीं है, बिल्कुल ठीक है, कोई समस्या नहीं। अब देखिए कैसे, अब आपको डिसाइड कैसे करेंगे आप कि ठीक क्या है गलत क्या है। देखिए ये भी एक बेडरूम है, इसमें दक्षिण दिशा में, जिसको हम Vastu के हिसाब से पहला स्थान कहते हैं, हमारा जो सोते समय उत्तरी गोलार्ध में, यानी नॉर्दर्न जो हेमिस्फीयर है हमारा, जिसमें हमारा भारत है, एशिया है, ये जो जगह है इसमें जो दक्षिण दिशा में सबसे अच्छा रहता है सिर, और इसमें दक्षिण में सिर होने के बाद में आप देख रहे हैं कि पूर्व दिशा के अंदर इसका वॉशरूम आ गया। ये जो है ये देखना है, ये जगह, ये दिशा हो गई पूर्व, ध्यान कर लेना, दो बातें एक साथ बता रहा हूँ। एक तो आपने पढ़ा कि पूरब और उत्तर में टॉयलेट नहीं होना चाहिए, वॉशरूम नहीं होना चाहिए। दूसरा साथ साथ बता रहा हूँ कि उत्तर में भी ठीक है, पूरब में भी ठीक है, ये आपस में विरोधाभास नहीं है, बिल्कुल ठीक है। आगे लेके चलता हूँ मैं आपको उस मुकाम पर जहाँ पर आपको समझा पाऊंगा कि ये उत्तर और पूरब का फंडा है क्या। सबसे पहले आप देखिए, हो सकता है कि आपका जो भूखंड है, आपका भवन है, वो अपनी सही, अपनी पूरब पूरी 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 तरह से अपनी दिशाओं के ऊपर हो, यानी उत्तर और पूरब आपके जो है प्लॉट के या आपके जो भूखंड है, आपका जो भवन है, उसके इस तरह से बिल्कुल कार्डिनल डायरेक्शंस के ऊपर हो सकता है। अब देखिए, समझ लेना ध्यान से, यहाँ पर क्या किया हमने, देखिए ये हमारा उत्तर हो गया, इधर पूरब हो गया, क्लियर है, इसमें कोई शक नहीं, एक परसेंट भी। अब इसमें क्या होगा कि जो वॉशरूम आपने बनाना है, कोई भी वॉशरूम या कोई भी जो शौचालय है, कोई भी टॉयलेट कभी भी नहीं होना चाहिए। कहाँ नहीं होना चाहिए? वो यहाँ पर टॉयलेट नहीं होना चाहिए, वॉशरूम नहीं होना चाहिए। ये जगह जो है, ये जगह वहाँ जो है जहाँ पर कि टॉयलेट नहीं होना चाहिए। कोई भी टॉयलेट या वॉशरूम, बाथरूम जिसके अंदर लैट्रिन की सीट लगी होती है, हम यूज़ करते हैं उसको अपने टॉयलेट के हिसाब से, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। देखिए अभी मैंने बनाया पूरे भूखंड का, और इस भूखंड के बाद आप देखेंगे, इस पूरे भूखंड के बाद आप देखेंगे कि ये जो हमारा बिल्टअप एरिया है, ये हमारा भवन है, इस भवन के अंदर भी इन दिशाओं के अंदर टॉयलेट को, वॉशरूम को नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं। यहाँ तो चल जाएगा थोड़ा सा, कोई समस्या नहीं है, लेकिन यहाँ तक बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब देखिए भूखंड और भवन का एरिया सीधी सीधी दिशाओं में अब कहाँ होना चाहिए ये तो आपको पता ही है, हमने बताया था कि बहुत अच्छा होता है। यहाँ से जगह शुरू हो जाती है हमारी, ये पूरी की पूरी कंफर्टेबल है, ये भी कंफर्टेबल हमारी जगह बनती है। ये वॉशरूम के लिए, टॉयलेट के लिए बहुत अच्छी जगहें होती हैं, ये दोनों के दोनों बिल्कुल ठीक हैं। अब इसके बाद ये हमारा सीधा प्लॉट है। हो सकता है आपका जो भूखंड है वो घुमा हुआ हो, अपनी सही दिशाओं पर ना हो। उस केस में क्या होता है कि फिर आपका जो भूखंड है वो कुछ इस तरह से आएगा। ये देखिए इसमें दिशाएं घूम गई। अब इसमें कहाँ पर आएगा वॉशरूम? वॉशरूम तो समझ ही रहे हैं आप, टॉयलेट किसको बोलते हैं। देखिए ये होता है टॉयलेट। इस टॉयलेट की जगह जो है ये कभी भी हम इसको किसी भी वॉशरूम को north में और ईस्ट में नहीं लाते, इवन यहाँ तक कि हम साउथ ईस्ट में नहीं लाते। ये जगह जहाँ पर अभी वॉशरूम को घुमा रहा हूँ, ये जगह वॉशरूम के लिए negative जगह होती है पूरी की पूरी। मैं फिर से आपको बता देता हूँ एक बार कि ये जगह जो है आपकी, कोई भी वॉशरूम इतने एरिया में इतने स्थान के ऊपर नहीं होना चाहिए, कोई भी शौचालय, बिल्कुल, चाहे ये भवन है या भूखंड है। और इसको दक्षिण पश्चिम में भी नहीं होना चाहिए, शौचालय को दक्षिण पश्चिम में भी नहीं होना चाहिए, चाहे दिशाएं सीधी हैं और चाहे दिशाएं आपकी उल्टी घूमी हुई हैं, दोनों कंडीशन में। अब मैं आपको दिखाता हूं लगा के एक वॉशरूम कहाँ कहाँ पर आपका ठीक रहेगा। अब इसके बाद आता है सवाल इस बात का, ये देखिए वॉशरूम के लिए ये जगह गलत है, सब के सब ये सब जो है गलत ठिकाना, ये भी गलत ठिकाना आ जाता है। बाकी जगह इसको छोड़ने के बाद जो है बहुत अच्छी रहती है वो हमेशा north में और north वेस्ट में। देखिए ये north वेस्ट कंफर्टेबल है हमारा, कोई दिक्कत नहीं है। वेस्ट में कंफर्टेबल है, इवन साउथ में भी टॉयलेट या वॉशरूम बन सकते हैं आराम से, कोई समस्या नहीं आती। बहुत बार इस पर चर्चा हो चुकी है हमारी, लेकिन अब मैं उस पॉइंट पर आ रहा हूँ जो आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपका जो मास्टर बेडरूम बनेगा वो आपका मास्टर बेडरूम जब भी बनेगा, आप देखिए हम आपको हमेशा बताते हैं कि ज़्यादा अच्छा रहेगा कि दक्षिण पश्चिम में आपका मास्टर बेडरूम होना चाहिए। अब देखिए इस दक्षिण पश्चिम का जो है, जो ये जगह हमारी बनेगी, इसके यहाँ पर हमारे लिए वॉशरूम बहुत कंफर्टेबल, इसके यहाँ पर भी वॉशरूम बहुत कंफर्टेबल। ये हमारा मास्टर्स बेडरूम, मास्टर का मतलब जो मुखिया है, मास्टर बेडरूम ये बहुत कंफर्टेबल होता है मास्टर बेडरूम। यहाँ पे विंडो अवॉइड करनी चाहिए, कोई विंडो ना हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। फिर से मैं आपको लेकर चलता हूँ उस पॉइंट पर जिसके बारे में हम आज बात कर रहे थे। चलिए अब हम फिर से लेके चलते हैं आपको उस जगह पर जहाँ पर कि मैंने आपको बताना चाहा था और जिसकी चर्चा हम कर रहे हैं आज के वीडियो में कि होना क्या चाहिए, क्या होना चाहिए। अब देखिए ये है हमारा एक, आप देख रहे हैं सीधी दिशाओं पर हमारा बना हुआ एक भूखंड। यह हमारा कहीं पर हमने बना रखा है अपना भवन। इसमें क्या होगा कि हमारा जो मास्टर्स बेडरूम होगा वो मास्टर्स बेडरूम बनेगा हमेशा, आप देखिए साउथ वेस्ट में, दक्षिण पश्चिम में बनेगा। ये हमारा मास्टर्स बेडरूम है, बहुत अच्छी जगह, ठीक है, और इसमें कोई समस्या नहीं है, ये ओके है, बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल ठीक ओके है, ठीक है। अब इसका जो वॉशरूम बनेगा, हमने आप पहले लिया था, इस, इस वीडियो के स्टार्ट में लिया था कि पूर्व में उत्तर में वॉशरूम नहीं होना चाहिए। हमने आपको क्लियर कर दिया इन दो तीन स्लाइड के अंदर कि कभी भी इस, इस जो हमारा जो हमारा ये भूखंड है हमारा या भवन है, इसके उत्तर और पूर्व के अंदर नहीं होना चाहिए। लेकिन अब उस पॉइंट पर आ जाइए जिसकी वजह से आपके मन में वहम इतना ज़्यादा हो चुका है, जिसके बारे में मेरे पास सवाल आए। अगर हमारा मास्टर बेडरूम साउथ वेस्ट में दक्षिण पश्चिम में बनेगा, नैऋत्य कोण में बनेगा, और हम साउथ और साउथ वेस्ट में आपको जो है मना करते हैं टॉयलेट के लिए, तो हंड्रेड परसेंट मान के चलिए कि इसका जो वॉशरूम बनेगा, इस बेडरूम का जो वॉशरूम बनेगा, या तो इधर बनेगा या फिर इधर बनेगा। अब देखिए ये जगह जो है ना, जिसको हमने ये बनाया, ये जगह इसकी, ये इसका उत्तर आ गया, देखना उत्तर, मास्टर बेडरूम के उत्तर में और मास्टर बेडरूम के पूर्व में, ये दोनों ही स्थितियाँ बहुत अच्छी हैं, वंडरफुल हैं, इसमें कोई भी संदेह नहीं होना चाहिए। यहाँ पर मैंने इस वीडियो में, आज के वीडियो में क्लियर किया कि पूरब और उत्तर में बाथरूम या वॉशरूम या टॉयलेट नहीं होना चाहिए, लेकिन पूरब और उत्तर जो है ये हमारा पूरे प्लॉट का अप्लाई करता है, हमारे इस कमरे का अप्लाई नहीं करता जिस कमरे के हमने इसमें बनाया है। अब आप पूछेंगे भारद्वाज जी इसका कारण तो बता दो, जान लो कारण कि जब हम पूरे भवन की या पूरे भूखंड की बात करते हैं तो आपने ये देखा कि ये जो हमारा जो बना हुआ है, जो टॉयलेट वॉशरूम जो बने हुए हैं दोनों, ये कहाँ पर बने हैं? ये बने हैं हमारे, आप देखिए ये जगह जो बन जाती है पूरी की पूरी, ये वेस्ट बन जाती है और ये इसका बन जाता है साउथ। और आपको हमने कहा कि साउथ में और वेस्ट में दोनों में ही, इन दोनों ही कंडीशन के अंदर जो हमारा वॉशरूम होता है बहुत अच्छा होता है, कोई समस्या इसके अंदर नहीं होती। मैंने आज आपके मन से एक बहुत बड़ी दुविधा को हटाया। धीरे धीरे नोट बनाते रहिए, लिखते रहिए, पॉइंट्स बहुत अच्छे अच्छे होते हैं और लॉजिक के बिना वास्तु नहीं चलता कभी भी, यहाँ लॉजिक है। अगला वीडियो फिर से आपके पास आएगा, लेकिन इसमें ध्यान कर लेना, किसी भी कंडीशन में जो हमारा वॉशरूम है, टॉयलेट है, दरवाज़ा, उसका कभी भी खुला नहीं रहना चाहिए। और दरवाजे में अगर डोर क्लोजर लगा दो तो ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि कई बार घर में छोटे बच्चे होते हैं, दरवाज़ा खोल के वॉशरूम में चले गए और उसके बाद में बिना बंद किए आ जाते हैं। इसमें जो है दरवाज़ों के अंदर लगाएँ आप डोर क्लोजर, दरवाजे कभी चूं चूं की आवाज़ ना करें। इसमें जो लेटरिन की सीट है, हर कंपनी हमेशा आपको ढक्कन देती है, उसके लिए लीड देती है ढकने के लिए। पर मैंने आपको बता दें, एक हज़ार में शायद एक मकान में देखा हो कि लोगों ने इसको ढका हो, कवर करने के लिए कंपनी ने ऐसे बेकार नहीं बनाया, तो क्योंकि वहाँ से भी नेगेटिविटी निकलती है। दरवाज़ा हमेशा बंद हो, कोमोड को हमेशा ढका रखें, और जब भी इसको एज टॉयलेट लेटरिन के लिए यूज़ करते हैं तो एग्जॉस्ट फैन ज़रूर यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इसकी जो गंदी हवा है वो दक्षिण में या पश्चिम में निकल जाएगी।
इन बातों का ध्यान करना है, तब आपका जो बेडरूम होगा बहुत अच्छा होगा, पॉजिटिविटी वहाँ पर आएगी, साउंड स्लीप आपको आएगी, रात में गंदे सपने आपको नहीं आए कभी भी, और जब सुबह उठेंगे तो बिल्कुल फ्रेश। साथ ही आपको मेरा वीडियो मुझे लगता है कि बहुत पसंद आया होगा आज का, और आया है तो इसको लाइक करना मत भूलना, शेयर करना मत भूलना, और चैनल को तो आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा। कोई मन में सवाल आता है तो कमेंट्स में डालिए, आपको रिप्लाई मिलता रहता है। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूं, तब तक रखें अपना बहुत बहुत ध्यान और करते रहिए तैयारी, नोट करते रहिए इन सब पॉइंट्स को। फिर से मिलेंगे, नया टॉपिक लेकर आएंगे। नमस्कार।